बेबुसराई की छाटरा दूबई में आयजित वर्ल्ड एक्सपो में हिस्सा लेंगे इसके लिए छातरा का चैन किया गया है छातरा के चैन से उसके परिवार और गाव में खुशी का महौल है चात्रा का ये चैन मैट्रिक में अच्छे अंक और इंटर्वियू के अधार पर किया गया है तेगडा नगर पंशायत के पुरानी बजार निवासी किसान सत्यदेव यादफ की पुद्री कोमल कुमारी का चैन वर्ल्ड एक्सपो के लिए किया गया वर्ल्ड एक्सपो के लिए किया गया है उसके परिजनों के साथ साथ हाई स्कूल के प्रिंस्पल का उनके मोटिविशन में काफी एहम योगदान रहा है इसकी वज़से वो मैक्ट्रिक में अच्छे अंक लाई है और अब इसका चैन वर्ल्ड एक्सपो के लिए भी किया गया है कोमल के पता और भाई ने कहा कि उन्हें खुशी है कि उनके घर की लड़की विदेश जाएगी कोमल के भाई ने बताया कि ग्रामिन शेत्रों में आज मी लड़कियों को आगे बढ़ने से रोका जाता है जबकि उनके पिता खेदी करते हुए बच्चों को पढ़ाने लिखाने और आगे बढ़ाने में भरपूर योगदान दिया है इस वज़र से आज उनकी बेहन वर्ड एक्स्पो में चाहिन निठी हुए ग्रामिन महुल में श्टाट से ही मैंने पढ़ाई किया सेकारिया स्कूल में ही पहली मेरा यहां पास में ही एक स्कूल होहीं पर पढ़ाएगा पिर बाजा में एक मर्ड विद्याले है राज के कित मर्ड विद्याले तेहरा बाजा है इससे मैंने आजमिक तिक्छा क्राप की उसके माद फिर राश्ट्रिया स्कूल में गए राहां के पिंसिपन सेंट्रिया सेंट भूत आगे किया और इक मोट अगे बर उनी के मोट सूधा स्कूल में बहुत अछह मैसेज आगा रही है ठाट्शन में इसबात से और मुझके बहुत अच्छा मैसेट और स पर रहा है अज़ वर्ड एकस्पोल में न अच्छा मकलब मुझे भी जाने का मोकають मतना ह। समय फेल देटारीख कोशिद मेरा इंटर्वीस था तो इंटर्वी दिये उस आंच yönड विभ्य वेंटर्वीस काुप लगा है मॉडुल एक इंटर्वियू लिया गया उसी इंटर्वियू में यह गई हुए थी हमारी बच्ची और वहीज माट्स के अधार पर इसका चैन हुआ खुशी महसूस कर लहें कि हमारी बच्ची विदेश जाएगी ग्रामीन महल तो मतलब यहां गाओं में इसाथ है कि मतलब जातर लोग लरकियों को तरा आगे नहीं पढ़ने के लिए भेजते हैं लेकिन हमारे पैरेंट्स ने इनको काफी मतलब मोटिवेट किया सुरू से और काफी चैलेंजिंग सिच्वेशन था हम लोग के लिए मतलब क्योंकि पापा मतलब किसाम से जुरे हुए हैं इन्होंने हम लोग को काफी अच्छे से पढ़ाया लिखाया और इनको भी मोटिवेट किया काफी और इन्होंने भी अच्छा रिजल्ट लाकर हम लोग को काफी अच्छा